सत नाम सिरिवाहि गुरू साहिब जी दोहरा ठांडे तरी परतीखते पिखत पाच्छलो साथ आए मिलहें एकठे सकल उलंगन को चहनाथ ठांडे तरी परतीखते वाहि गुरू जी का खाल्सा वाहि गुरू जी की फते अंतर जामी करना निदान ग्रीब निवाज पतित पावन पगत वच्छल अकाल पुर्ख वाहि गुरू साहिब जी दी अपार बख्षिश सद्का चौर शतर तक दे मालक जुग जुग अटाल दसां पाथशाहियां दे आत्मिक स्रूप तानतन स्री गुरू गरंत साहिब जी माहराज दी पावन पवित्तर सत्संगत करन्दा शुब अवसर प्रावत हो रहे हैं आओ इस समय वेच गुर इतिहास दी कथा विचार सुनिए गुर इतिहास दी चल रही लड़ी वार कथा दे प्रसांग जेवें पिछले दीवाना वेच सर्वन कराए जा रहे सन सत्गरू तेक बहादर साहिव माहराज बकाले नगरतों चल के स्री अमर्त सर साहिव विखे पहुँचे अमर्त स्रोवर विच इशनान गरी बनवाज सचे पादशाजी ने कीते है सत्गरू ता अवना जान के सिरी हर्मंदर साहिव दे परबंद संबालन वाले मसंदा ने हर्मंदर साहिव दे दरवाजे बंद कर ले गुरू गरीब नवाज सचे पादशा बाहरों नमशकार करके थड़े साह वाले अस्थान ते कुझ समान ठहर के उथों चल के महरा सचे पादशा वले नगर विखे पहुँचे पाई मक्षण शाह महरा सचे पादशा जिदे अस्थान दे हर्मंदर साहिव दर्शन कर नवास दे गए बसंदानों मिलके उनानों उनान दी कुमात बावत दस्याए सुनके उँ महरा सचे पादशा वाल वले नगर वाल गए पर फिर भी आपनी चत्राई महरा जिदे सम्ण ने परगट कीती मसंदाने होर जो संगता महरा साहिव जिदे पास पुल बख्षान वास ते गईया है सद्गुरु महरा सचे पादशा जी ने तिनानों बख्षिश परे बचन सुनाए एक रात विश्राम महरा सचे पादशा जी ने वले नगर विखे कीता है पाई मक्षन शादे आउनते अगला दिन होनते नाल लेके सद्गुरु सचे पादशा बाबा बकादा नगर विखे पहुंचे कई दिन सद्गुरु गरीब नवाद सचे पादशा फिर बकाल नगर विखे ठेरे बेंत संगता महरा सचे जी दे दर्शन दिदारे करन वास्तियां दिया सद्गुरान दा बहुत परताप जस्परगट होया जेड़े बाई मजियां लगा के चूटे गुरु बढ़ के बैठे हो इसान बकाल नगर उना ने वेखिया के होन साधी पूजा करौण दी गुरु बढ़ दी जो इच्छा है पूरी नहीं हो सकेगी आपो अपना साज उसमान चुक के उत्थों चल दे बढ़े पाई मक्षण शाह ने महरास भी नो आके बेंती करके वापस जान वास ते आग्या मंगी सद्गु महरास चे पात्षाजी ने किहाए कि असी में इस थान ते वकाले नगर वेच होना अगाह वास ते नहीं रहना चाउंदे सद्गु महरास सचे पात्षाजी ने जमें आग्या किती सब त्यारी सिखां से वकाने किती है सद्गु महरास ने बकाले नगर तों चाले पाए चल करके बियास द्रिया दे पास पहुंचे हर पिछे जो वहीर आ रहाए उना दी उडीक वेच किनारे पास सद्गु सचे पात्षाजी खडे ने मिस्थार पूर्वक एत्थों तक प्रसंग दी विजार पिछे सर्वन कराई गई सी अग्ये जमें कथा आ रही है सद्गु तेग बहादर सभ महरास सचे पात्षाजी दा त्यान कर दिया होया सर्वन करिये जी सत नाम स्रिवाहि गुरू साहिब जी दोहरा ठांडे तरी पर तीखते सद्गु नौवें पात्षाज स्रिगु तेग बहादर सभ जी महराज बियास द्रिया दे पास जाके द्रियातों पार होन वास्ते सद्गु सचे पात्षाजी जो बेडी दी उडीक वेच खड़े हान पिखते पाच चलो साथ और सद्गु महराज सचे पात्षाज जो पिछे साथ आ रहा है वहीर दे रूप वेच उन्ना वाला देख रहे हान आए मिलहे एकठे सकल ते सद्गु सचे पात्षाज उडीक वेचने के जिस विले सब सिख सेवक आग के मिलके एकठे हो जानगे उलंगन को चहना थे यह महराज सचे पात्षाज ने बियास द्रियातों पार होना चाहिया ते थोड़ियां ही कुछ वस्तुआ सद्गु महराज सचे पात्षाज जी दे आपने कर विखे रह गयां सान क्योंके बहुत सारियां वस्तुआ ता सब तीर मल दे डेरे विच ही पेज देतियां लग तरंगन पर तरसो ले आए क्योंके तीर मल ने अपना शीहां मसंद पेज के गुरु महराज सचे पात्षाज जी ने ओस्तुआ जेड़ा गुरु कर दे विच्चों में उसने लुटिया सी ओभी उसनों देन वास्ते सारा वापस कर देता इसलिए थोड़ा ही समान जो है शोटी कोडीदे उपर लद के सेवका ने लेंदा है सने सने गुर्टेग चले आए और सहजे सहजे सिख सेवक सद्गुरु महरा सचे पात्षा जी दे पास पहुंचे हनचाल के के तक सिख फकीर के तेक तेक ने ही गुरु महरा सचे जी दे सिख ने कई सद्गुरु महरा सचे जी दे नाल प्रेम करनवाले फकीर सद्वाद वीहान मिल संगी पे जल्द बबेक ते एस तरह जेडे मिल के सद्गुर्ट करनवाले हन ग्यान दे समंदर सद्गुरु तेक बहादर सचे महरा जी दे आए आए गुर्टेग होई ठाडे ते ओवी आए के महरा सचे जी दे पास हाजर हो गए शर्दालू प्रेमी मन गडे जी डे बहुत शर्दालू आए जो बहुते मानवेच गुरु महरा सचे प्रेमा हरदेवेच द्रिड करके रखन वाले हान इतने महें सिख सो चले आयो ते इने नू जदों के सद्गुरु महरा सची पाथशा बियास द्रियातु पार होन वास ते खड़े ने ओ सिख वी चलके सद्गुरु सची पाथशा जिदे पास पहुंच गया है गुरु गरिंथ जिन सीस उठायो ते जेस सिख ने आपने सीस उपर सिरी गुरु गरांग साय महरा जिदा सवारा कीता होया साथगुरु महरा सची पाथशा और साथगुरां दे सिख ओस सिख वाल वेखन लगे हान सबना ने सिरी गुरु गरांग साय महरा जिदा सुरूप जान के उस तरफ हाथ जोड के नमशकार कीती है तेग बहादर गुरु बखानेयों ते सत्गूरू तेग बहादर सहभ महरा सचे पात्षा स्रीगुरु गरंथ साहभ जी दे सुरूप दे दर्शन करके आपने मुखार बेंदतों बचन कर दे हाना कौन गरंथ साहभ इह आने हो ये बाई ए जो केड़ा है सुरूप सिरी गुरु गरंद साहिब जी दा लेके आंदा सिखने कित ले जाए अहे किस पास ते किदर लेके जा रहे हन और इस वेड़े ए जो सिरी गुरु गरंद साहिब दी बानी दा सुरूप है किना दे पास है तब किरपाल गुजरी को प्रहात तां फिर मारा सहीब जी दे एह बाचन जाद सुने है तां जो माता गुजर कवर जी दे पराता हाना पाई किरपाल चांद जी सर्ब सुनाए पनियो सो बिरतांत ते सबना वेच इस तरह कहके शिरी गुरु गरांग सहीब जी बाबत दसन लगी हाना शिरी गुर अरजन प्राथम लिखायो के सद्गु माहरा सचे पाथशा एओ सुनाए गुर्बानी दा जो आप जी दे दादा सद्गु शिरी गुरु अरजन देव सहीब माहरा जी ने पहला लिखावना कीता ते तीर मल सो छल कर पायो ते तीर मल ने छड कर के अपने पास ही करतार पुरसाइव नगर विखे इस रूप गुर्बानी दा रख्या सी देरा लूट लीन जब सारे जदो माहरा सचे पाथशा जो तीर मल दा देरा लोटके ले अन्दा आपना ही साज उसमान जेडा जदो वापस ले अन्दा सी आपजी दे सेख पाई मक्षण शा ने तीर मल दे डेरें तब ते आयो सदन हमारे तदों दा एह गुर्बानी दा सुरूप स्री गुरु गर्ण साह जी दा माहरा सचे पाथशा जीव अपने कर विखे आया होया महा महातम है इस केरा ते इस पावन गुर्बानी दे सुरूप दा बहुत ही वड़ा दर्शन करन दा और पाथ करन दा उपदेश कमाउन दा पारी महातम है जिसके दर्शन पुन कनेरा ते महारा सचे पाथशा जेस इस गुर्बानी दे सुरूप दे दर्शन करन दा ही पारी पुन पराप्त हुन दा रावर बढ़न बनायो एही ते एह जो गुर्बानी दास रूप है साथगुरु महराज सचे पाथशा आप जी दे वड़याँ वलों तियार कीता होया एस टेग होए पूजा बहुलेही ते इस गुर्बानी दे सुरूप दे पास होन करके न सद्गुरु महराज सचे पाथशा आप जिनू तां पता ही है के जो बहुती पूजा परतिष्टा और पूजा पेटा संगता वलों कठी हो जान दी है इस कर सर्ब संगता आवै ते इस वास्ते महराज सचे पाथशा इस गुर्बानी दे सुरूप दे साड़े कोड होन करके और जाजना दे पास स्रीगुरु गरंस साहब जिदा सुरूप होवे उना दे कोड बहुत सारियां संगता दर्शन करन वास्ते आप पहुंच दिया हान ते जदों सिरीगुरु गरंस साहब जिदे दर्शन करदे ने पावना वाले सिख ता महराजी बहुत कीमती पेटावावी अरपन करदे हान यांते आप निक्ट अब रहे इस तरह जो पाई किरपाल चंद जी माता गुजर कावर जी दे प्राता जी सत्गुरु तेक बहादर साह महरा सचे पादशा जी नो दास रहे हान के सचे पादशा इस करके आप जी दे जो सिख हान ओचंँदेहन के गुर्बाणी दा सरूप स्री गुरू गरंस सैव जीदा आप जीदे पास ही रहे अपरधान के उचतना है इसलिए ये जो पावन सरूप है आप जीदे दादा सत् Какberू स्री गुरू अरजिन देव सैव जीदा तियार किता होया है ऐसलिए ऐ अमानत गुरु कर दी है गुरु का रवेच ही रहना चाहिदा है होर किसे दे कौल जीड़ा गुर्मत नू अपना के ना रख़दा होवे गुर्बानीत पूरी शर्दा ना रख़दा होवे उस दे पास ऐस रूप नहीं रहना चाहिदा शुन शुनी टेग बहादर कहेंो ताइ इसनम पाई कर्पाल चंद जी दे पास हो सुरी गुरुप टेग बहादर से महराजि सुन के बचना आख दे हाल हमरे संग कौन बिद रहेंो के पाई साथे कोड एह गुरुबानी दा सुरुप किस तरह रह गया है किन एह राख साथ ने जानने ओ ते किन ना ने अपने पास रख ले ते साड़े कोल रख करके अपने नाल इद्र ले अन्दा साड़े नाल फेर न कहे ओ नहीं सो मानने ओ ते जदों असी बचना क्या सी के तीर मलदे डेरियों जिनना में समान ले अन्दा सब उसनों वापस कर दिता जाबे ते उस विले गुर्बाणी दा सुरूप उसनों वापस क्यों नहीं सी कीता तीर मल के निकट कदी को ते साड़ा ये बचन उस विले क्यों नहीं सी मन्या क्योंके तीर मल दे पास ताएं गुर्बाणी दा सुरूप बड़े चिरांदा है अब पी दैबो बन है तिसी को ते एसले हुन में तीर मलनो ही उस दे पास ही दे देना बनदा है छीन लेन इहो उचतना हमें देखो के ऐसी कोई वस्तु अपने कोल रखिये एसाड़े वास ते जोग गल नहीं है ते जेकर जो उस दे पास रखनवाली अमानत है जानता हूँ आप खोशो के देन्दा हुए सानु अरपन कर देन्दा हुए पर फेरता सी ले सकदे हां पर जदों के ओ नहीं चांदा के एह जो गुर्बाणी दा सुरूप है अपने कोड क्यों रखिये क्यों के जेकर अपने पास रखांगे ता ओ बड़ा दुखी हो के चूर्दा रहा करेगा तब है करपाल सुनावन कीन ता इस तरह साथगुरू ते एक बहादर साह महराजी दे मुखार बिंतों बचन सुनके पाई करपाल चांद जी फिर कहना लगे हानम मक्षन अर माता नह दीन के साथगुरू सचे पादशा एक गुर्बाणी दा जो सुरूप अपने पास ता रखिया सी के पाई मक्षन शा और होरजमी सिखांदी सला सी इच्छा सी के एक गुर्बाणी दा सुरूप ता अपने कोड़ी रखना चाहिदा न के गुरू करदी ही बस्तू है ते इसलिए उस विड़े आव जी दे माता माता नान की जीनु में पुछ्या सी ते उन्हाने में ये बचना खे सी के गुरू करदा ही एक खजाना है इसलिए आपने पास रेणा चाहिदा ती रुमाल न वापस ना आन देओ होतो पता में रावर के राव ते इसलिए माता जीदे वे सलाह ले करके इस प्रकार आपने जो पास आप जीदे ही कर विखे एस रूप रखना की ता ते एह विचार कीती के आप जी दे दादा सत्गरू स्रीगरू अरजन देव साहभ महराजी दा रजया होया गुर्बाणी दा एह सरूप है जिन्हो ग्रिंथ जी कीन बडेरा ते जिन्हान ने एह वड़ा महान उत्म बाणी दा खजाना दा रूप ते आर कीता स्रीगरू ग्रंद साहभ जी दा यांते वस्त आप की आ है ते इसलिए महरा सचे पादशा एह जो गुर्बाणी देख जानने दी वस्तू है ना एह आप जी दी ही है जो गुर गादी पर सोल है एहो विचार कीती सी के जो जेड़े गुरू साहभ इस विड़े गुर्टा गदी उपर सुबाइमान हान वर्तमान समे विच ते उना नो ही आपने पास एह गुर्बाणी दा खजाना रखन दा हक है इम बिचार कर दियो ना माता ते इस तरह पाई किरपाल चंद जी सद्गरू साहभ जी नो दस रहे ने के मारा सचे पादशा एह विचार करके ही जो माता नान की जी ने आखें सी बचना के गुर्बाणी दा सुरूप तीर मलनू नहीं मोडना चाहीदा उचत बिचार ले हो सुखदाता ते अगे सुखदाता सद्गरू जी जे में आप जी नो ठीक लगदा है ते में तुसी बचार कर लो अतशा दुरलब वस्त अजाइब ते मारा सचे पादशा एह जो गुर्बाणी दा खजाना है ना एह बहुत ए अतशा करके बहुलता करके बहुत वड़ी अस्चर जेही दुरलब वस्तु है एह नह देन बनहें गुर साहिब ते गुरू साहिब जी यो साधी भी एह सला है के एह वस्तु गुर्बाणी दी तीरमल नो नहीं देनी चाही दी इतने बिखे नान की आई ता इस तरह ही अजे बेंतियां कर रहे ले ता एने नो माता नान की जीवी पास पहुँच गए हान सुन्दर से अंदन पर सुखदाई ते सुखदाई सवारी जो राथती है उस उपर बैठके आई ले गुजरी सांग चड़ी शुब डोरे ते जो साथ गुरू ते एक बहादर साय महरा सचे पादशा जीते महल साड़े माता माता गुजर कौर जीवी सुखदाई उपर बैठके आई हान ते चारे तरफ जिस बाहन दे उपर सुन्दर सजावट जो चालरां दे समेथ कीती होई है जरीदार जो चालरां लगिया हो या हान जिस स्वारी नू निक्टे आए सुत के बच्च सुने ते माता नान की जी पास आए ले ता आपने सपुत्र रूप साथ गुरू ते एक बहादर साय महरा जी ते बच्चन सुने हान ता इस तरह चेत विच विचारे है के पुत्र गुरू जी ता जेमें एह चौंदे हान उससे तरह ही करना चौंदे ने जेमें ना दी इच्चा है ते इना ने ता जिड़े खोटी मत वारे हाना उना दावी पला कर नवास ते ही आपने चित विच ख्याल कीता है शत्र को हित चाहत रहे ते इस तरह सोच के माता नान की जी सिर फेर दे हाना के ए ता जेड़े के दुश्मन लो कहान ना उना दावी ए पला चाहन दे हाना ते उना वास्ते वी इना दे मान दे वेच उना नू कुई सजा देन दा ख्याल नहीं आउंदा प्रान हान लग खोटो आहे ते जेस तीर मल ने इना दे प्राना दा अंत करण तक खोटे कर्म कीते हाना कहां कहां लग बहु समझ हाए ते जेस ने आपना शीह मसांद पेज़ के इना नू मारं दा जतन कीता वाहिगरू दी किर्पा नाल बचा होया पर उसने ता शीह मसांद कोड़ो सिरी गुरू ते एक बहादर साहब जी दे ओपर गोड़ी चलवाई सी और गुरू का रदा साजो समान साब लोट ले आ सी इसलिए इस तरह माता जी सोच दे हाना कि कित्थों तक जो बहुता समझाओन वारी कोई गले ना पास करिये सरल सुबहाओन कोछ लख पाए ते इना ता जिड़ा सुबहाँ है वाल शालतों रहत है ते जे में दुन्यावी लोग बहुत जो नीतियां दे समेथ कई गला विचार दे ने अपने रूदियां बारे इस तरह दे इना दे मानविच कोई विचार नहीं फुरुदी सिख्यान संग गुरू पुन कहे ओ ता इस परकार माता नान की जीने में विचारे है और फिर होर वी सिख पास खड़े हान सद्गुरू ते एक बहादर सहे महरा सचे पात्षा जी आपने सिखा ताई बचन सुनाओन लगे ने के पाई ए जो गुर्बानी दा सुरूप है ना ए तीर मलत दे पास रहन वाड़ा है एस रूप को अब गमनों लेकर जाओ ते उना दा ही ए जो खजाना है उना पास रहना चाहिए उसने ही अपने कोल रख्या होया सी ते हुन कोई सिख जाओ ते थो चल करके उदे पास पुचा के आओ सुन्पो जाए तिसी के पाहो ते उस तीर मलत दे पास ही ए सिरी गुरु गरंग साहिव जिदा सुरूप साँप आओ हमरे संग ना राखन करो ते एसलई ए सुरूप जो है ना गुर्बाणी दा साड़े नाल ना रखो साड़े कोल ना रहन देओ शिरी करतार पुरे ले तहरो ते इसरी करतार पुरा जो द्वाबे वेच नगर है उथे जा करके सुबाए मान करके आओ तीर मलत दे कर वेच सुन सिख्यान सब जोरे हाथ ते इस तरह सत्गुरु ते एक बहादर साह माहराजी दे स्रेश्ट मोखतों साथ संगत जदों बचन सुने हान सिख्याने ता अगों हाथ जोड के बेंती करन लगेने होए नमर बोले गुर साथ निमरता सैद सद्गुरु सहब जीनू बेंती कर दे हान तीर मलत अनमनते खोटा के सद्गुरु सचे पाधशा जेस तीर मलनू ए गुर्बाणी दा सुरूप तुसें वापस करन लगे हो ओ तीर मलता तानमान करके सदा ही हुटा सबात तारन करके रखन बाड़ाए तिसके देखन ते बहुत उटा नमरा सचे पाधशा उसनू वेखन तों बहुत काटा पैरे सचे पाधशा सो ओस दे वेखन करके तानसी समझ दे हांके बहुता ही काटाई पवेगा इसलिए असी ओस तानमान दे खोटे सुबावाडे नू माहराज वेखना भी नहीं चाओं दे साथगुरू सचे पाधशा जीओ आप जिदा बहुत वड़ा ओ निंदक है ते इसलिए आप जिदे निंदा उसने पहला कीती भी है आप जिदा बहुत विरोध कीता है तो हाड़ा निरादर कीता है उसने महुत वड़े ऐसे बेदभी करंदे पाप कमाए हाना कह कर तुम पर तुपक चलाए ते साथगुरू जीओ उसने आपने लोबी मसंदानों कहके तो हाड़ी उपर गोड़ी चलवाई है करहे सदा दुष्टन की संगत ते तीर मालजो सदा ही दुष्टस बावाडे शीहे मसंद जेहे लोकांदी को संगत करदाए उत्तम जान जिसकी नहे पंगत ते मारा सचे पाथशा कोई सयाने सूजवान मनुख नहीं हाने उसदे पास मिल बे की बानचा नहे तरे एसलई महाराज साड़े मानवे चतां तीर मालनू मेलन दी थोड़ी भी इच्छा नहीं है क्योंके महाराज सचे पाथशा आप जी दी ब्यद्वी करनवाडा बहुत वड़ा आप जी दा गुनागार है तीर माल हम बे लोक नह सक है सहारो ते असी ता असी उसनों वेखणा नहीं चाओं दे जे कर साड़े सामने आजावे सानों दिस पवेतां साथ हो वो ऐसा आप जी दिन रादरी करनवाडा जो जर्या नहीं जानदा उसनों वेखणा मारा सचे पाथशा इसलिए असी उसनों वेखणा मे सुन गुर सब सिखन की बिनती एस तरह सारे सिखावलों बेनती साथ गुरु ते एक बहादर साहिब महराजी ने सुनी है मन में है गिनत रहे गन गनती ते आपने हिरदे वेच बहुत विचारां कर दे हन साथ गुरु जी के असी एह सिरी गुरु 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 जी दा जो सुनी है आपने पास नहीं रखांगे क्योंके तीर मल दे एह कोड़ सी पहला ते स्टेग पहुंचे चित अब लाख हैं ते साथे मान में वे इच्छाए के उस दे पास ही गुरु गुरु जी वाल वेखे आए बेख के स्रीगु गुरु गरंच जी दा सुरूप तीर मल नो देन तो साथगुरु साहब जिन वर्जन लगे हान के हस पतर जी ये जो गुरु गुरु बाने दा सुरूप तीर मल नो मोड़न दा तोसां कियो अँ वड़ा हट कीता हो या ये अपने बड़ेयां दी ये दुरलब वस्तू है ये जो दुरलब सरमाया है ना ना लबया जानवादा बहुत ही कठन परापत होनवादा अमोलक जो खजाना है सृ गुरुगरंट सहाँ जी दी बाणी दा ये अपने बड़े आंदा ही रचया होया बख्षिश कीता होया ते कोई अनेका ही जतन जेकर करेगा ता फिर भी एह जो सुरूप है गुर्बानी दा खजाना के में पराप्त हो सकेगा तीर मल पासों नहें दी जहें निज साथ रखी जहें ये पुत्र गुरूजी एसलिए एह जो गुर्बानी दा सुरूप है तुसें तीर मल नू ना देओ आपने पास ही रखो नीके रदे बेचार लखी जहें ते चंगी तरह आपने चेत विच पहला तुसें विचार के जानो रिप को कछू तदारक होए ते जेड़ा दुश्मन अना गुरू करदा ते उसनु में कोई ना कोई सजा मिलनी चाही दिया क्योंके एह गुरू का ही खजाना उसने पास सी ते किन्नी वड़े आई एस खजाने करके भी उसनु पराब तुन्दी सी ते फिर भी उसने सबर नहीं सी कीता तुहाडी बराबरी करन दा यतन कीता अनेका कोशिशां कीतियां बकाले नगर विखे आके गुरू बढ़ के बै के गदी लगा के दिखाया के मैं गुरू रूप वेच कि ते परगटो जावा गुर्ता गदी दा मालक बढ़ जावा मैं फिर भी ऐसा उसने सबर संतोख नहीं है रखिया ते जे कार उसने तुहाडी उपर गोली भी चलाई है साज उसमान में गुरू करदा लुटे आए ते उस दे कोड़ों गुर्बानी दा जेड़ा सुरूप है उता हुन आपने पास ही रखना चाहिदा है जो सही रस्ते चलन दा सबक मिलदा है करी अवग गया ले फल सोए जो उसने गुरू कर दिन रादरी करन दा जतन कीता उस दा फाल उसनों मिल जाए अधक शरीका और महतार है ते बहुता शरीका करदा सदा ही तुहाडे नालो हूं नह बड़े आई तनक बिचार है तोड़े जहें वे तुहाड़ी बड़े आई दी आपने चेत वेच तीरमल बिचार नहीं करदा एने कदे उसने सोचया के एता मेरे सके चाचा जी लग देने मेरे पिता बाबा गुर्देता जी दे ए शोटे पराता रूप हन मेरे चाचा जी हन सो ऐसी वड़े आई दी कदे तीरमल ने चेत वेच वेच वेचार नहीं किती ते तुहाड़ा ओ पती जाए ते फिर भी बहुता जादा तुहाड़ी बराबरी कर नमास ते हंकार करदा नहें जिसके कुछ रहे ओ बिचार ते जिस दे मानवेच तुहाड़ा सतकार करन दी कोई भी बिचार नहीं रहीं किसी रीत ते अदब ना राखा ते किसे तरांदा भी उसने तुहाड़ा जो अदब सतकार नहीं रखिया करत सदा मारन अब लाखा ते सदा ही तुहानू मारन दी इच्छा करदा है इमसने हो तिसके संग तहरना ते इस तरह तुसें फिर भी उस दे नाड प्रेम कर रहे हो उसनू जो गुर्बाणी दा खजाना वापस कर रहे हो माता नान की जी सरी गुरू तेक बहादर सहीव जीनू आख रहे हन के सानू ता इमें लगदा है के जे में तीर मल दे नाल तो हड़ा बहुता प्रेम हो वे किम नाचत हो जे में दूर मत करना ते जे में ओह खोटी मत अनू सार चल के तो हड़ा बुरा करन दा यतन करदा है ऐसी विचार चित वे चित तुसी उस बारे क्यों नहीं करदे सुनत मात ते तर मुखमोन माता नान की जी दे बचन सुनके सिरी गुरू तेक बहादर सही महराज फिर भी चुपर है हन चित है उपाए कर है अब कौन ते विचार दे हन के होन कोई ना कोई उपाओ यतन कीता जावे एस रूप तीर मल दे पास पहुचाओन लई सिख सेवक तह जाए ना कोई ते जड़े साड़े सिख सेवक हन ए ता तीर मल दे मत्थे विनी लगना चाहूँदे क्यों के ए तीर मल नो गुरू का रदा बहुत वड़ा अपरादी समझ दे हन करता जान को कर्मन केरा ते ए जान दे हन के ए बहुत ए खोटे कर्म कर्म वाला तीर मल उस दे पास ना ही जाईए नह चाहत सिख दर्श नहेरा एसलई सिख उसनों वेखना नहीं लोच दे करहे परण तिस मुख नह लागे है के आपने मानवेच सिख पराण कर देने के असीता तीर मल दे मत्थे बिनी लगणा के में पहुंचाए गरिंथ तिस आगे है के ए में सद्गुरू तेक बहादर साह माहरा सची पादशा विचार दे हन के ए जो सिरी गुरू गर्ण साहब जी दा सुरूप है तीर मल दे पास के में पुचाए ये तरनी की परतीखना करते बेडी दी उडीक वेच माहरा सची पादशा ब्यास द्रिया दे किनारे ते खड़े हन इस कारज कोर दे बिचारते ते एह कारज जो सिरी गुरू गर्ण साहब जी दा सुरूप तीर मल दे पास के चाउन दा बिचार दे हन जब नौका चल कर टेगे आई ते जिस वेले मला ने सथ गुरू महरा सचे पादशा जी दे द्रिया तु पार करन वास दे बेडी पास लेंदी है ता मालक सथ गुरू महरा सचे पादशा पावसागर तु पार करौन वाले गरीबन वास सचे पादशा स्परता खद्रिया तु पार होन वास ते बेडी वेच बैठे हन स्यंदन डोरे नर समदाए ते राथ डोले आदिक होर जो सब स्वारिया ते होर जिनने सिख सेवक नाल हन मक्षन आदिक तु रत चड़ाए ते पाई मक्षन शाजी ने जितने में जो विहीर दे वेच जो सिख सेवक हन और साजो समान है ते सवारिया हन बेड़यां दे उपर टिकवना कीतिया गुरू गरिंथ को तरी मजहार ते सिरीकुरू गरंसाइब महरा जीता जो सुरूप है बाणी दे वेच जो पेड़ी दे वेच सुबाइमान कीता है शुब थाल पेख कर तरे उसुदहार ते सुब अस्थान वेख करके सवार की अदब दे नाल शुशुबित करके लेके चले हन द्रियातों पार करन तहर तब प्रेरन करी ते मलाह ने फिर बेड़ी नो तोरना कीता जाल वेच नीर गंभीर शीगर चल तरी इस परकार बहुते डूंगे जाल वेचों तर करके बेड़ी शेती पार कर रहा है मला परले तीर गई ततकाला ते पार ले किनारे वे उपर जिस वेड़े बेड़ियां पहुंचिया हन द्वाबे वाड़ी तरती ते उत्तर परे सत्गुरु किरपाला तां किरपा दे कारस सत्गुरु ते एक बहादर साहिब महराजी बेड़ी तों हेठा उत्रे हान एक नर शिरी करतार पुरे को ते एक करतार पुर साहिब नगर जानवाड़ा ही मनोखे उत्थे मिलया है सत्गुरा नू उत्र उत्रे उगुर कै संग उरे को जो सत्गुरु महरा सचे पाधशा जी दे वहीर दे नाल ही मिलके ओ द्रियातों पार होया है भूजन कीनो ताहे बखाना ते सत्गुरु महरा सचे पाधशा जी ने उसनों पुछे है के पाई तूं किते जाना है तां अगों महरा सभ जीनों दस्या उसने मैतिस नगर बिखे चल जाना के सत्गुरु सचे पाधशा जो तीर मल दा नगर है करतार पूर उत्थे जाना चौंदा हम है सत्गुर कहे ओ काज हम कीजए के सत्गुरु सचे पाधशा जी करतार पर वाले उस आदमी नो कैन लगे हाना के पाई साड़ा एक कारज करी जामी जाके उत्थे एक संदेश तीर मल दीजाए ते एक सुनेहा साड़े वलों देदे तीर मल नू जाके गुरु गरिंथ जो तुम ते लियो वो सनू साड़े वलों आखणा के जो तेरे पासों गुरु गरंथ साहव जी दा सुरूप लिया सी सो दर्याओ बिखै तर दियो ओ बियास दर्यादे वेच असी टिका देता है आप जाए कर लेओ निकास ते आप तुसे जाके गुरु गरंथ साहव जी दा सुरूप बियास दर्यादे जल वेचों कड ले आओ पुनस दीव तुम रखो पास ते फिर सदा ही तुसे आपने पास गुरुबानी दे सुरूप नू रखे हो हम नहकीनस अंगी कार ते इस तरह पाई तुम जाके साड़े वल्लों तीरमल नू आख दे मी के असा आपने कोड नहीं ओ रखे है असी जाड़े आएं के तीरमल दे पास रहनवारी ही बस्तू है एसलई असी ते नू मोड़ देती है जाएं अगारी पंथ मजहारे ते असी अगे रस्ते ते जा रहे हैं किसे होर थां ते असी जाके ठहरना चूँ दे हा जांके आउन वारे समय दे वेच जो साड़े अगों जो साजे हुए पंथ दे वेच एह अमानत गुर्बानी दी रहेगी हास जोर तेह मान वमानी ते ए जो करतार पुर नगर जानवारा मनुख है साद्गुर महरा सचे पाथशा जीदा बाचन सुन के इसने आगया मनी है मैं पहुंचत ही करहों बखानी अगों बेंती किती है सचे पाथशा मैं करतार पुर नगर वेच जान दें सार ही पहला जा के तीर मालनू आप जीदा सुने हा देंगा इम समझाए गुरु गात दानी मुक्ती दाता सत्गरु तेग बहादर सह महरा सचे पाथशा जी ने करतार पुर नगर जान वाड़े मनोखनों इमें समझा देता हुत्तो गंविहीर बेग जह पानी ते इमें समझा करके बियास द्रियाद वेच जित्थे के बहुता डूंगा जालदा परवावेर है सी मन जी के समेत जलमा है तान सत्गरु तेग बहादर सह महरा सचे पाथशा जी ने सिरी गुरु गरंत साहिब जिदा सुरूप मन जी दे समेत बियास द्रियाद डूंगे जालवेच टिकावना कीता कहकर पले रखाए होता है ते आपने सिखहनु आख के बियास द्रियाद वेच एह जाणों के अमानत ही महरा सचे पाथशा जी ने आपने बियास द्रियाद देदेती है और आपने मुखार बिंदतों ऐसा बचन उचारन कीताई के ऐ द्रिया ए जो साड़ी अमान तैना ए तुम पली परकार चंगे टंगनाड आपने वेच सुबाई मान संबाल करके रख तुझ तेले हे तीर मल आए ते ऐ द्रिया तेरे पासों तीर मल आके ए साड़े वलों तैनो सौंपी होई अमान ता ले लवेगा जाल गंबीर में हैं जब हे टिकाए ते एमें आख के महरा सचे पादशाजी ने बे आस द्रिया दे डूंगे जाल वेच सिरी गुरु करंद साहर जिदा सुरूप टिका दिता सकल बे लोकत बहो बिसमाए ते जिन्ने में सब सिक्ख सेवक बेख रहे हान बहुता ही हैरान होन लगे हान प्रथम कहत बिपरीत बिसाला ते कई आख दे ने के एता पहला में जिडे बचन कपर रहे साना उस हड़े ख्याल तो उल्ट ही इन्ने बचन आखिया दुन्याथी लोकां दा जैमें ख्याल हुदा उस तो जो दुन्याथी लोकां दी सोचतो आपो जेट जेड़े के उल्ट बाचन इना ने अपनी वलो आखी हाना सो जेड़े के जेड़े दुश्मन सबावारे हन दुश्मनी करन मारे कोटी मत वारे उनना दावी पला करन देवा के ना ने कहे असी सुने रिप को चहत पलो सबकाला ते हर समय वेच एता वेरी दावी पला करना चाहूं दे हाला वस्त अमुलक रख बेलाएक ते होन जेडी के अमुलक वस्त हुआ गुर्बानी दी आपने पास रखनी चाही दी से दे शरीक के सदन सुबाएक ते ए सुबावक ही तीरमल जो इना दे नाल शरीका करदाए उदे करवेच पचवना चाहूं दे हाला को ते हैं गयो ना अब क्या करेओ ते उथे तांग आने कोई इना दा बचन मन करके तीरमल दे पास पर हुन इना ने एक कैसा जतन कीता है द्रिया दे सकुर्द ए जो गुर्बानी दा सुरूप कर दिताए ते जो द्रिया है ए बहुते ही जो डूंगे और तीज जल दे परवाद सहत वेंदा इदे वेच गुर्बानी दा सुरूप रख दिताए ते इस तरह कई सोच दे हाना इमें जो आख दे हाना जल में कागद पीगे है जबे जाल दे वेच ए गुर्बानी दा सुरूप इना ने स्थित कर दिता टिका दिताए पर जाल वेच रह करके जिस वेड़े स्री गुर्बानी दा सुरूप दा रहन करके ता फिर कागज भी जो है पेज़ जावेगा ते जेस करके ता इस परकार फिर सो सिख आपस वेच एक दूसरे नो कहीं देने के जो गुर्बानी दा सुरूप है एता फिर बचहना शीगर जाहें गर तब है पाव के शेती ही जो कागज दे जो सुरूप बाड़ा ए जो सुरूप है गुर्बानी दा लिखिया होया ते इस दा जो कागज है शेती ही जाल विच रखन करके गर जाएगा किम अखर साबत रहे जाएं ते गुर्बाणी दे सुरूप दे जो अखर हाना किमें साबत रहे जानगे बिना पीत जिम चितर नपै है जिमें के कंद तूं बगेर तस्वीर जिमें किमें शपी रह सकती है किदरे इतियाद के आपस मह कहें ते इस तरह दे बोल आपस वेच एक दूसरे नू सुनाए हन गुर महमा कहो पेव न लहे ते जिन्दा ने महरा सचे पादशाजी दी महमा दा पेद अजे नहीं समझया ओ इस तरह दी गल आपस वेच कर देने पुन सत गुर चल परे अगारी ते फिर इस परकार साध संगत सत गुरु महरा सचे पादशाजी बियास दर्यादे वेच श्री गुरु गरंसाइव जिदा सुरूप टिका के ते आप अगे चल पए हन मखण आदिक चले पिछारी पाई मखण जी आदिक जिडे सेव कहाना नाल नाल पेछे चल रहेने सिख शर्दालू तूशन रहे पाई मखण शा और होर सिख शर्दालू जिडे हना एच चुपतार के नाल शर्दावान तुरे जान देने गुर को चर्त पले और लहे ते जिन्ना ने महरा सचे पादशाजी दे कौत का नो आपने मना वेच पहला ही समझया होया है के सद्गुरु महरा सचे पादशाजी जो कुछ भी कर दे हन पला ही कर दे है इस वेच महरा सचे पादशाजी दा कोई ताद पर यह होएगा कोई मतलब होएगा और जो कुछ किता सद्गुरु महराथ सभी ने ठीक कीता है में कईया ने समझया जो किछ कर हैं सो आच्छै बनी ओना ने सोचया है एक दूसरे नुपावना वाडी सिखाने आख्या कि जो कुछ भी सद्गुरु महराथ सचे पात्षाजी ने पहला कीता है ओ पलाही कीता है सत गुर मत जान है को मने ते कौन है जिड़ा महरा सचे पादशा जीदे मतनो सिदानतनो आपने चित विच आपने बुद बाल करके जान सके केचत कहें दुलब शुब महा महरा सचे पादशा जीदा जो आशा है ओ मनुख आपने बुद्ध दुबारा के में समझ साकता है ते कई इस परकार फिर कहन लगे के चित कहें दुलब शुब महां के ए बहुत दुलब वस्तु गुर्बानीं दी बहन दी पुन प्रापत कहां ते कई जिन्ना नू शर्दा नहीं है ओ आखने ने के जदो ब्यास द्रियाद जालवेच गुरु गरंग साहब जी दा जिड़ा सुरूप है बह गया ते फिर किस तरह के दरे परापत हो सकेगा शिरी गुर अरजन हाथन केरा यह ता पावन सुरूप गुर्बानी दा शिरी गुरु अरजन देव साहब महराजी दा रचया होया ते उन्ना दा आपने कार कामलां दुआरे तियार कीता करवाया होया शिरी गुरु गरंग साहब जी दा सुरूप यह ताहुन इमें लगदा यह लूप ही गुपत ही कर देता है अस वस्तू पुन हाथ ना आवे तेहो जही गुर्बाणी रूप वस्तू फेर के में हाथ विच प्राप्त हो सकेगी कौन गुरू संग कह समझावे तेहुन केड़ा हुवे स्याणा जेड़ा माहरा सचे पाथशा जी नूं कहके समझावे करेओ निफल जल बिखेट कायो तेमें कई शर्दाहिन इमें अपने ख्याल मताबक आख देहना के जो एना ने जालवे चे गुर्बाणी दा सुरूप टिका देताए ते इस दा तांके सेनों फिर लाब नईना होवेगा कित बह जाए कौन ले पायो ते एता निस्फली कर देताए ते किदरे एह रुड जावेगा सुरूप ते के में कोई प्राब्द कर सकेगा पिखत नान की रिदात पायो ते माता नान की जीने में जाद बेखियाए ता आपने मानवे च रोस मनमना कीता नह सुत सुंपन बाक अलायो आपने सुत्तर गुरु जी देताएं कोई बचन नहीं आखिया मारग चले जाहें अगवाई ते सत्गु ते एक बहाद्र माहरा सचे पात्षा अगे अगे रस्ते ते चलके जा रहे हन की रतपुर सेव आनन पुर सेव वाले थामार नू सेवक सेख फकीर समझाई ते गुरु के सेख सेवक और जेडे फकीर सादू जिनना नू माहरा सेव जी संगत करके नंद पराब्त होया ओ भी नाल नाल तुरे जा रहे ने सत्गुर की करत मक्षन देखे ते पाई मक्षन शा जी ने सत्गुर महरा सचे पादशा जी दे किते है कौत कनू आप तक्या है तरी मौन बिसमाई बिशेख आपने चेत वेच हैरान हो के पाई मक्षन शा जी चोपी रहे किसे वे सेखनो सत्गुर महरा सचे पादशा जी वलो बियास द्रियादे वेच सिरी गुरु करंद सहब जी दास रूप टिकाउन बारे कुझ नहीं आखिया कहना सके कुछ लख सर बग गया ते कुझ भी कहना नहीं सके क्योंके इस तरह चेत वेच पाई मक्षन शाजी ने वेचारे है के माहरा सचे पादशाजी तां सर्बकला समराथ हन एस लए जो कुझ भी कर दे हन साथ गुरु जी ठीक कर दे ने साड़े वल्लों माहराज नो सला की देनी बांदी है हम क्या जान सक हैं अलपग गया ते इस तरह आपने चेत वेच पाई मक्षन शाजी ने सोच आए के असे अलपग जी भाँ थोड़ी मात वाले लोग हाँ ते साथ गुरु माहरा सचे पादशाजी दे करनी बाबत असे की सोच सक दे हैं जो भी साथ गुरु माहरा सचे पादशाजी ने कीता है ठीक ही किता होएगा इवए सोचके पाइमखन शाजी ने किसे वे सिक्षन दाल इस बाबत कोई बचन नहीं आखिया के सत्गुरु महराथ सचे पाद शाजी ने एक ही किता है इवे नई सी करना चाहिए दा इस पर कार दा कोई बोलने किसे नों कि हा आपने चेतवे चे महरा सचे पाथशा जी दे कीते उपर पाई मक्षण शाजी प्रसंद रहे हला इत्वों तक साथ संगत जी समय अंसार जो गुरत हास दी कथा विचार दा प्रसंग बयान कीता है सतगर की करित मक्षण देखे तरी मौन बिसमाई बिशेख कहन सक है कुछ लख सर बग्या हम क्या जान सक है अलपग्या वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते क्या जी है